वापिस जाना और फिर वापिस आना फिर वापिस जाना यह चलता रहता है और यह चलने के दौरान यहां पर यह कहां से ब्लड आता जाता है ब्लड पंप किया जाता है हाट के दौरा और पहुचाया जाता है आर्टरीज और वेंस के दौरा यह धमनिया और सिराओं के दौरा सब्सक्राइब और अगर मतलब क्वालिटी अच्छी है ब्लड की क्वालिटी अच्छी है तो सारी प्राइमरी है आज के दिन हमारे समझने की तो यह समझते हैं कि ब्लड प्रेशर होता क्या है और यह होता क्यूं है शरीर के अंदर यह जो समझा है वह क्यों आती है और फिर इससे हम निजात कैसे पाएंगे या इससे हम कैसे डील करेंगे अगर हम ऐलॉपेथी से अगर इसको को निवारण की कोशिश कर रहे हैं तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा और उसे क्या फाइदा होगा और अगर हम nutrition के जरीए अगर इसका इसको deal कर रहे हैं या इसको address कर रहे हैं तो हमको क्या क्या फाइदा हम expect कर सकते हैं और किस तरह से यह काम होता है आई है हम लोग समझते हैं अभी क्या है जब आपका heart blood को pump करता है तो उसको systolic कहते हैं और जब heart blood को अपने पास बुलाता है तो उसको distolic कहते हैं दो तरह का pressure होता है आप देखेंगे BP अगर कोई माप रहा है तो दो रीडिंग आती है प्रेशर की एक उपर वाला और एक नीचे वाला तो उपर वाले को systolic कहते हैं और आप देखेंगे यह जो विडियो है इसमें आप देखेंगे 120 है जब तो पीले रंग का arrow blood के बाहर भेज़ रहा है और डिस्तॉलिक जब है तो घीले रंग का जो एइरो है वह अंदर की तरफ है कि तो आप देख सकते हैं कि भूश सब्सक्राइं कि जब хл़ट को बाहर भाय रहें आ लिए तब थे ज्यादा आ है और बड़ को अंदर मगाया जारा है तो वह कम है तो इस तरही के से हाट हमारा परफॉर्म करता है हमारे एक दिन के मतलब एक मिनिट के अंदर अंदर कम से कम साट से एक स्वबार यह बीट करता है डिपेंडिंग अपॉन हम क्या कर रहे हैं किस तरह का काम कर रहे हैं यह इसके उपर यह डिपेंड करता है और यह बीट कर ios co blood pressure कहता है अगर ये बहुत जादा कम होจะ सकती है आमोमन प्रॉब्लम जादा होने से जादा problem होती है अभी हम लोग आगे चलते हैं शबडावली को समझ लेते हैं जो कि हमें मदद करेंगी आantee जाकर इस सिस्टम को पूरी तरह से समझने के लिए तो कुछ-कुछ शब्दावली या कुछ-कुछ ऐसे टर्म्स हैं जुसको हमें समझना चाहिए एयोटा नाम की एक आर्ट एक आर्ट्री होती है कि आर्ट्री जो है ऑक्सिजनेटेड ब्लड रिदय में लेकर रिदय से बाक हुआ्येई, बलड को अक्सिजन रहित रख्थ को हमारे रिदय में दुबारा ले करके जाती है कि तो हैट के बिलकुल बाद होती है जो की रिदय को रिदय से रख्थ को लेकर के शरीर में जाने की प्रक्रिया में सबसे पहले एउर्टा आती है उसके बाद कोरोनरी आर्ट्री आती है एउर्टा के बाद से बहुत सारी कोरोनरी आर्ट्री में बलट जाता है और कोरोनरी आर्ट्री के द्वारा हार्ट के मसल्स में हार्ट भी एक पंप है तो हार्ट भी क oxygen coronary artery blood तक पहुचाते हैं हमारे तक पहुचाती है अब एस्ट्रियो क्लॉरासिस के बारे में समझते हैं कि जब हमारे शरीर के अंदर हमारे खाने के अंदर जब fat build-up हो जाता है या cholesterol build-up हो जाता है या अलग-अलग तरह कि सब्सेंस artery के वाल पे चिपकते हैं इंडोथीलियम में चिपकते हैं इंडोथीलियल वाल पे चिपकते हैं तब इसको astreoclerosis कहते हैं अब यह क्या होता है यह आगे चलके मैं और explain भी करूंगा प्लाक क्या होता है आपके दात के उपर आप देखेंगे कि कभी-कभी काई सी जम जाती है उसको भी प्लाक कहते हैं किसी वी तरह की काई को प्लाक कहते हैं अब यह काई अगर आपके धमनियों कर सकते आप मोटापा है उतना मोटापा है और घ्र जम गई तो रग्त के प्रवायत होने की जλλगह और भी कम क्योंकि Wokai जमी हुई है और उस काई को अब हटा भी नहीं सकते भाग गुसागे तो काई को अधा नहीं सकते तो यह काई जो है इसके अंदर fatty substance होते है cholesterol होता है और cell में जो waste पैदा होता है वह वेस्ट भी इस plaque के एंधर मौझूद होता है Indothelium क्या होता है हमारे धमनीया और सिराओं के अंदर जोesting दीवार होती है ताकि और वह चिक्नी दिवार क्यों होती यह उसको एंडो थीलियम क्याते हैं अब यह इंडो थीलियम बहुत इंपोर्टेंट है अगर यह चिकनी परत बरकरार है तो इस चिकनी परत से कुछ भी जाएगा तो सिपक कर जाएगा तो वहां से आगे बढ़ जाएगा तो इंडो थीलियम की वाल बहुत लिपरी होती है और यह मतलब आपके धमनिया और सिराओं के अंदर की जो वाल होती है जो अंदर का जो पॉर्षन होता है उसको इंडो थीलियम कहते हैं तो आशा करता हूं कि यह मैं पाया हूं आगे चलके हम लोग फिर से इसकी तरफ आने की कोशिश करेंगे ताकि हम एक बैटर एंडर्सटाइडिंग डिविलप कर पाएं कि ब्लड प्रेशर आकर होता क्या है अब प्रोसेस को समझते हैं कि मतलब किस प्राक्रिया के दौरान हमें ब्लड प्रेशर महसूस हो आर्टरी जो हैं oxygenated blood या मतलब oxygen से भरा हुआ जो रख्थ है वो सारे शरीर में प्रावाहिद करने की चेश्टा करती है सारे शरीर में प्रावाहिद करती है एस में क्या होता है कि जो रख्थ है वो systorl bak or hydraulic pressure से ब्लड जब Heil pump करता है आसे तो उस pumping pressure की वज़े से जिस्यस्टोलिक और डिस्टोलिक pressure होता है और उस pumping action की वज़े से रख्थ जो है वह धवनियों sł regression में संचारित है अभी pumping action दो हो गया अभी होता क्या है कि oxygenated blood के passage को यह डी ऑक्सिजनेटेड ब्लड के पैसेज को जब नेगिटिवली इंपक्ट किया जाता है जब धमनिया और सिराओं की हेल्थ अच्छी नहीं होती जब रक्त जो संचारित हो रहा है अगर वह बहुत मोटा हो जाए अगर उसकी क्वालिटी बहुत ही घनी हो जाए अगर उ स्पीड में कोई असुविदा हो तो यह सारी चीजों की वज़े से ब्लड जो है सही तरीके से नहीं जा पाता या हाट चेश्टा करता है कि ज्यादा से ज्यादा पंप करें क्योंकि वह जातो रहा नहीं है क्योंकि दमनी और सिराओं में प्रॉब्लम है लेकिन हाट को तो ब्लड तो पहुंच नहीं पा रहा है सही जगा पर सही तरीके से तो हाट और जोर लगाता है और और ताकत लगाता है ताकि वह अपना पंपिंग एक्शन बढ़ा करके हलाकि दमनी और सिराओं में असुविदा है या ब्लड इतना मोटा हो गया है कि उसको पंप करने के लि देखेगा फिर मैं दुबारा से एक बार एक्स्प्लेनेशन की तरफ आउंगा अच्या यह आर्ट्रीज और वेंज जो धमनी और सिराओं उनकी क्वालिटीश करती क्यों है उनकी क्वालिटी में उनके मतलब हेल्थ में प्रभाव पड़ता क्यों है नुकसान होता क्यों है या रक्त जो है वो मोटा क्यों होता है उसके कुछ-कुछ कारण है मूलतोर पे उसके कारण यह है कि अगर आपकी उमर बढ़ रही है तो उमर बढ़ने के साथ-साथ आपके धमनिया और सिराओं की उमर बढ़ रही है तो जब धमनिया और सिराओं की उमर बढ़ती है तो उनक किसी को heart attack होता भी था या heart की समस्या होती भी थी तो वो जादा उमर होने के बाद होती थी कम उमर में नहीं होती थी लेकिन आजकल कम उमर में भी हो रही ही क्योंकि हमारे heart के उपर दबाव जादा है क्योंकि आज हमारे पूरे सिस्टम के ओपर दबाव बहुत जादा डाला हुआ है हमें वो चाहे वो जंक फूड से हो चाहे वो स्ट्रेस से हो चाहे वो आजकल की केमिकल भरी लाइफस्टाइल से हो चाहे वो लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटी से हो तो यह सारे एक कारण है दूसरा सबसे बढ़ता है और जैसे जैसे आपके शरीर के अंदर ट्राइगलिसराइड और कोलेस्टरॉल के जरीए फैटी डिपोजिट बढ़ना शुरू होता है रख्ट के संचार के के अंदर आ जाते हैं और आपकी अगर साथ इसाथ अपिलियल टिश्यू की जो वॉल है वो भी कमजोर ह है तो वो चिपकना शुरू हो जाते हैं मैं आपको आगे की वीडियो में दिखाता हूं कि होता किस तरह से है एक्सरसाइज अगर आप नहीं करते तो फैट जो है जल्दी से गलता नहीं आप देखेंगे कि एक हमारा थर्मो कॉल का ग्लास होता है वो उसको थर्मो कोलेस्ट कहते हैं basically वो कोलेस्टरॉल की molecular binding और उसकी molecular binding बिल्कुल एक जैसी होती है तो अगर आप किसी भी तरह का fatty acid अगर आप इस्तमाल करते हैं और वो पोटेंट है तो वो उस गलास को गलाना शुरू कर देगा ठीक उसी तरह से जब आप exercise करते हैं तो आपके शरीर के अंदर घर् होने से वो जो अंदर अलग अलग तरह के triglyceride या अलग तरह के cholesterol गलना शुरू कर देते हैं और वो गल के आपके शरीर से निश्काशित हो सकते हैं अगर वो solid form में आपके blood में बने रहें आपके रक्त में बने रहें तो नुपसान दे सकते हैं आपको इसके अलाबा बहुत खुन के गाड़े होने की प्रबलता बढ़ जाएगी तो अगर आपका खुन गाड़ा हो जाता है क्योंकि जो भी आप खाते हैं उसका एक अंच आपके blood के जरीए ही आपके पूरे शेरी तक पहुचता है तो जब intoxication या किसी तरह का नशा आप करते हैं तो वो नशीले पद है था कि अगर पाइप को अगर कस के पकड़ेंगे तो प्रेशर बढ़ जाएगा ठीक उसी तरह से जब हमारे शरीर के अंदर जो धमनिया और सिराएं वह इस तनाव तनाव में आ जाती है तो भी सिकुड़ना शुरू हो जाती है और जब वह पाइप सिकुड़ने लगती ह हैं तो सिकुड़ने से क्या होता है कि उनके अंदर का जो स्पेस है वह कम हो जाता है तो अंदर का जो स्पीड से रखत प्रवाहित हो रहा है वह स्पीड बढ़ जाती है जिसकी वजह से वह हमारे जो इंडोथिलियल वॉल है आर्ट्रीज और वेंस की उसके उपर प्रेशर जादा एक्जर्ट करती है तो इसकी वजह से आपको ब्लड प्रेशर हो जाता है इसके लावा लैक ऑफ नूट्रिशन भी एक बहुत बड़ा कारण है कि हमारे शरीर के अंदर ये आर्ट्रीज और वेंस की उमर समय से पहले ही जादा हो जाती है आप समझ के चलिए कि 20 साल या 30 साल की उमर में हमारी आट्रिज और वेंस की उमरं पचास साल की हो गई है क्योंक्र malt kkkt पचास की मैं जित्ना मतलब जितनी ज्याद्वी उसकी उपर करनी थी वह ज्यादती हम थैसे मों ली ये मैं आपको औढा धारण देता हूं जैसे कि ओला या उबर की टैक्सी होती है अमोमन देखिए गाड़ी 15 साल चल सकती है लेकिन हम क्या करते हैं जब उसको टैक्सी के तौर पे चलाते हैं तो दो साल तीन साल में हम पूरा दिन बर चलाते हैं रात कभी कभी कोई कोई टैक्सी तो दिन बर कोई और चलाता है रात को कोई औ होता है तो ऐसा करने पर क्या होता है कि टैक्सी के वाली चीज के उपर आपने इतना प्रेशर डाला उसको इतना मेहनत कराया उसको इतने स्ट्रेस में डाला उसको इतने उससे काम लिया कि वह दो तीन साल के अंदर ही आपको नमस्ते कर दिया कि अब उससे और जिंदा नहीं रहा जा पाएगा कि टैक्सी की बात कराऊ मैं ठीक उसी तरह से अगर आप nutrition नहीं देते हैं properly अगर अपने धमनिया और सिराओं को क्योंकि जो भी आप खाना खाते है उसका एक अंश आपके शरीर के पास जाता है कुछ स्किन के पास जाता है कुछ आंकों के पास जाता है कुछ ब्रेन में जाता है कुछ किड़ी में जाता है कुछ लिवर में जाता है कुछ आपके मसल्स बिल्ड करने के लिए काम आता है तो आप सोचिए कि आपको कुछ ऐसा खाना खाना है जो कि आपके धमनिया और सिराओं क तक जिन्दा रहना बहुत दूर की बात है आप एक स्वास जीवन एक बहुत तकलीफ दाई जीवन बिताएंगे इस वज़े से आपको रक्त का संचार सही रखने के लिए प्रॉपर न्यूट्रिशन लेना अनिवार है तो इसके लावा कभी-कभी आर्ट्री की जो डाइलेश डाइलेट होते हैं जब कोई सेक्शुल अक्टिविटी को परफॉर्म करता है तो आप देखते हैं कि सेक्शुल अक्टिविटी की रिलीज के बाद आप देखेंगे एक गश ऑफ ब्लड आपके शरीर के अंदर चारो तरफ जाता है मतलब एक पंपिंग सेंसेशन आपको फ वह जब पैदा करता है या एल आर्जीन नाइट्रिक औक्सायड को पैदा करता है तो दमनिया और सिरैंट डाइलेट हो जाती है और जब डाइलेट होती है तो रक्त का संचार आपके सारे शरीर में तेजी से होता है और आपको एक अलग सी अनुभूती होती है जब वो रक्त का संचार चारो तरफ जाता है यही चीज nutrition से भी संभव है और अगर आप सही तरीके का nutrition ले रहे हैं तो यह gush of blood यह यह जो arteries का dilation जो है वो इतने परिमाण में हो जाएगा कि आपको आपके पूरे शरीर के अंदर अच्छा quality का blood और अच्छी nutrition को पहुचाने वाला blood अच्छी arteries के health में पहुच सकेगा लेकिन अगर आपका nutrition सही नहीं है अगर आपके lifestyle सही नहीं है तो क्या होगा कि जो arteries and veins सिकुणने लगती है और सिकुणने जब लगती है तब आपका blood pressure बढ़ सकता है इसके अलावा यह ऐसा इस वज़े से भी हो सकता है कि plaque जमना शुरू हो जाती है काई जो है एक तरह की काई है blood की वह जमना शुरू हो जाती है आपके epithelium यह आपका जो यह endothelium है endothelium के उपर चिपकना शुरू हो जाती है और उसके वजह से blood का circulation रुकना शुरू हो जाता है अभी चलिए हम लोग इसको video की मदद से देखते हैं कि यह किस तरह से किस तरह से होता है blood pressure is the force exerted on vessel walls by blood flow it rises and falls with systolic contraction and diastolic relaxation of the ventricles and with cardiac output blood pressure also depends on vessel resistance vessels that are narrow constricted or less distensible have a higher resistance and pressure wider or dilated vessels and those that are more distensible have lower pressure a healthy average arterial blood pressure is around 120 mm of mercury systolic over 80 diastolic the nervous and cardiovascular systems must keep pressure high enough to perfuse body tissues but low enough to avoid vessel damage जैसे कि आपने दिखा कि हाट जब पंप कर रहा है तो एक तरंग की तरह हमारे blood जो है धमनी और सिराओं के थू जा रही है और जब तरंग की तरह जा रही है तो जिस जगह से मतलब blood मतलब systolic pressure जाता है तो वहां पर एक मतलब धमनी और सिराओं चोड़ा हो लोग video को mute करके भी देखते हैं और मैं आपको समझाता हूँ कि यह हो क्या रहा है और हो कैसे रहा है अब आप देखिए कि जैसे जैसे heart pump कर रहा है blood को तो धमनी और सिराओं के जरीए यह blood चारो तरफ जा रहा है systolic 120 है और systolic 80 है यह standard है यह होना चाहिए थोड़ा बहुत उपर नीचे संभाव है लेकिन बहुत जादा उपर नीचे नहीं होना चाहिए आप देखिए एक तरंगो की तरह एक मतलब टीस मार रहा है और यह जटका मारके यह blood को आगे पहुचा रहा है अब जितनी पतली होगी धमनिया और सिराओं उतना जादा हेल्थ के कारण किसी भी न्यूट्रिशन की डिफिशेंसी के कारण या अच्छी लाइफस्टाइल के अभाव में अगर यह तकलीव में आती है अगर यह प्रॉब्लम में आती है तो लंबे समय में बहुत सारी दिक्कते हमें हो सकती है और वह दिक्कते क्या है और कैसे हो सक है कि आपके शरीर के अंदर अगर ब्लड सही तरीके से नहीं मिल पा रहा तो हाट को भी सही तरीके से ब्लड नहीं मिलेगा अगर आपके हाट को सही तरीके से ब्लड नहीं मिलेगा तो हाट को डैमेज हो सकता है क्योंकि हाट को भी हाट भी मसल है हाट भी सेल से बना हुआ सारी तरीके से function को perform करने के लिए क्योंकि आप देखेंगे कि जैसे हम कहते हैं कि हमारी cells मरती है और बनती है बार बार मरती है बार बनती है हाट की cells भी मरती और बनती रहती है तो उसको भी अपने cell के division को complete करने के लिए अच्छे quality का oxygen चाहिए अच्छे quality का खाना चाहिए तो हाट को अगर सही तरीके से नहीं मिलता तो हाट में damage हो सकता है आप देखेंगे कि बहुत सारे लोग यह कहते हैं कि हमारे हाट का function कम हो गया है हमारा हाट अब पूरी तरह से परफॉर्म नहीं कर रहा है इस वज़े से हमको stent लगाना पड़ा है मतलब हाट जो pump करता था अब वही पंप करने के लिए हमने एक helper मतलब शरीर के अंदर वैठाया जो helper उसको और ज्यादा पंप करने में मदद करेगा इसके लावा coronary arteries में भी damage हो सकता है जो धमनिया और सिराएं हमारे शरीर के अंदर रक्त को संचारित करेगी जो कि अभी आपने वीडियो में देखा ये धमनिया और सिराएं जब शरीर के अंदर blood को आगे लेकर के जाएगी और और भी आगे लेकर के जाएगी तो इसमें क्या होता है कि coronary arteries में इस तरह के प्लाग जम जाने की वज़े से या फिर अलग-अलग कारण की वज़े से उसकी health उतनी अच्छी नहीं रहती जितनी अच्छी बच्पन में थी तो आपको gradually damage धीरे-दीर होना शुरू होता है अगर आप इसको सही exercise घई देख रहे किसकी नहीं करते या सही portion इसको नहीं देत इसके बारे में हमने पड़ा था एसकी रो शुर। स्क्राइब यह समस्या हमारे होती है अब यह देखिए जो आप यहां चित्र देख रहे हैं इसमें यह एक टिपिकल प्रॉब्लम आपके यहां पर डाइग्राम में देखने को मिल रहे हैं जो सुनेहरा रंका या जो पीले रंका है वह फैट डिपॉजिट है या कोलेस्ट्रा सिराओं में अटक गए हैं आप देखिए द्वनिया और सिराओं में अटकने के बाद आपकी द्वनिया और सिराओं को कैसा चोड़ा एक सूजन सी आ गई है और द्वनिया और सिराओं को वहां से चोड़ा होना पड़ा है तो यह प्रॉब्लम अगर लंबे समय तक रहे तो दमनिया और सिराओं के चोड़ा होने के बाउजूद भी वहाँ पर एक अवरोद पैदा होता है एक बाधा पैदा होती है और इस बाधा के पैदा होने की वज़े से लंबे समय में कोई भी दिक्कत आ सकती है वो विजन का लॉस हो सकता है हो सकता है कि आपने देखा होगा कि बहुत सरे लोगों को अगर पेशर बढ़ जाता है तो उन लोगों को खड़े होने के बाद चक्कर आना शुरू होता है उन लोगों को आख से उतना अच्छा दिखाई नहीं देता है उनके किड़नी में डामेज होता है क्योंकि आप देखिए कि आपके हर और्गन को सही तरी से blood जा रहा है अगर वो रास्ते की health ठीक नहीं है धमनिया और सिराओं की health ठीक नहीं है तो आपको लंबे समय में दिक्कत आ सकती है वो kidney damage भी हो सकता है बहुत सारे लोगों को blood pressure high or low होने की वज़े से erectile dysfunction भी होता है बहुत सारे लोगों को sexual activity perform करने में दिक्कत आती है congestive heart failure हो सकता है जैसे की congestion की वज़े से जो आपका coronary artery है जो आपको heart oxygen पहुंचा रही है heart के cells के अंदर oxygen पहुंचा रही है अगर वहां पर सही तरीके से oxygen ना पाएं तो लंबे समय में आपके heart की cells जो है मरना शुरू कर देंगी और अगर heart की cells मरना शुरू करेंगी तो आपके heart की perform करने की ability कम हो जाएगी तो heart failure भी हो सकता है heart failure तब होता है जब heart की cells gradually मरना शुरू कर देती है या heart की जो कार शमता है वो कम हो जाती है अब समझते हैं कि heart attack क्या होता है रक्ट का संचार जिस जगह पर जिस तरह से जिस प्रवा में होना चाहिए उस प्रवा में अगर ना हो तो अवरोद पैदा होता और यह अवरोद जो है लंबे समय में heart को बाधा देता है और heart मतलब आप सई तरीके से Gulf १्ल प्म ज्यादा करने के बाउजूद भी ए सब्लेक्य से ब्लॉड को अपने आर्गणंज में नहीं पहुंचा पाता क्योंकि कि फिती प्रॉब्लम बीच में है प्रॉब्लम हार्ट में नहीं है लेकिन बीच में कहीं है रास्ते में कहीं है और रास्ते में अवरोत के खारण रक्त नहीं पहुच पा रहा तो इस वज़े से आपको हार्ट अटैक हो सकता है यह अवरोत कहीं भी हो सकता है हार्ट के तुरंद बाद भी हो सकता है या दूर कह शुरुआ होती जिए बराबर डर्द रहता है वहां पहुंच रही नहीं पा रहा है इसके लावा कभी-कभी लोगों को यहां पर ऐसा लगता है कि सुईयां चुब रही है या हार्ट भारी-बारी लग रहा है तो यह जो ऐंजिना होता है वह होता है लोग फ्लो की वज़ेसे जब आपका blood flow कम होता है तो आपके यह वाला portion भारी भारी लगता है या आपको लगता है कि थोड़ा हलका हलका यहाँ पर दर्द होता है यह पूरे के पूरे portion में दर्दोना शुरू होता है मैं आपके दिमाग को भी blood रखत का संचार चाहिए और दिमाग कि वो impair हो जाएगी memory में दिक्कत आजाएगी और heart attack भी हो सकता है अगर आपके द्वनिया और सिराओं में दिक्कत है तो heart attack, heart की problem की वज़े से जरूरी नहीं की हो, ये आपके दहनियों और सिराओं की हल्थ की वज़े से भी हो सकता है, ब्लेड की क्वालिटी की वज़े से भी हो सकता है, अभी हम समझते हैं कि अगर आप तवाही लेते हैं, तो इससे क्या प्रभाव पड़ता है, आपके इस situation के उपर क्या प्रभाव पड़ता है, अभी क्य है कि जब भी आप medication लेते हैं चाहिए वो medicine जो है basically suppression के principle के उपर काम करती है वो कभी भी किसी भी चीज़ को ठीक करने का उसका मकसद नहीं होता इसी वज़े से जितने दिन तक आप खाते हैं उतने दिन तक आपको फाइदा मिलता है या symptomatic relief मिलती है लेकिन लंबे समय में आपको symptomatic relief नहीं मिल पाती है क्यों कि यह जब तक जाता है तब तक एक chemical synthesis को perform करता है या शरीर को एक function perform करने के लिए बात देख करता है अभी यह medication क्या करती है BP के case में या blood pressure के case में वो क्या करती है कि आपके शरीर के अंदर जो पानी है एक्स्ट्रा पानी एक्स्ट्रा नमक इसको बाहर निकालने की चेश्टा करती है उसको flush out करने की चेश्टा करती है और स्वाभाविक सी बात है कि यह जो चीज है वह chemicalी करती है मतलब शरीर में organic तोर पर करती है यह natural process नहीं है तो शरीर के अंदर से जब पानी और नमक जादा जादा निकलता है तो शरीर के अंदर आपको हो सकता कि चक्कर आए यह तरह की कुछ-कुछ समस्य आपको दवाईयों से के कारण भी हो सकती है इसके लावा आपके blood vessels को करने की कोशिश कर रहा है आप देखिए आपका शरीर बहुत इंटेलीजेंट है शरीर का तो आप इसाद का न करने की रोग प्रतिरों Sindra दियाएक लिए इस अफसों में लड़ाई तो इसकी वज़े से ब्लड वेसल को रिलाक्स करने की कोशिश करते हैं दवायां जो कि क्योंकि नाचुरेली कभी-कभी यह प्रोसेस नहीं होता जिसकी वज़े से आपके हाट की जो हेल्थ है या आपके धमनिया और सिराओं की हल्थ है यह जब आपके ब्लड की जो का जो कॉंपोजिशन है वो कभी-कभी इस वज़े से बिगड़ता है क्योंकि यह जो ब्लड रिलाक्सेंट्स है या जो ब्लड वैसल रिलाक्सेंट्स है उसकी वज़े से यह दिक्कत आ सकती है इसके लावा बीटा ब्लॉकर होते हैं जो आपके हार्ट बीट को की जो मतलब जैसे म हम ज्यादा पुम कर देते हैं ताकि अवरोध जो है उसके बावजूद भी सभी जगह पर पहुंच जाए भाट अपने पूरी कोशिश कर रहा है अब आप खुदी सोचिए कि बीच में प्राब्लम है अवरोध कहीं बीच में और रस्ता ब्लॉक कहीं बीच में और दवाई से कहा जाता है कि आप जो दवाइयां लेते हैं वह एक medical supervision में ले आप दवाइयां जो हैं एक medical practitioner से बात करके ले जादा ना ले कम ना ले उनसे बात करके ही ले उनके medical supervision में ही ले इसकी वज़े से कहा जाता है क्योंकि कभी भी थोड़ा 19-20 हो गया कभी कुछ जादा हो गया कुछ कम हो गया तो लेने के देने पड़ सकते हैं अच्छा इसके अलावा क्या होता है आपकी नर्व एक्टिविटी को ब्लॉक करते हैं यह और आपके ब्लड वेसल्स को रिस्ट्रिक करते हैं यानि कि ब्लड वेसल्स के अं इस चीज़ को एड्रेस करते हैं तो आप रसी के ऊपर चल रहे हैं कभी आपका बैलेंस इदर बिगड़ जाएगा बैलेंस इस दक्की और बैलेंस मेंटेन करना दवा के केसे में बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि हम जिस प्रॉब्लम से जिस कारण से वह प्रॉब्लम ह आपको आपने के आपको 8 नंबर जूटा आता है और आपने साथ नंबर का जूटा पसंदा निए के यूजोटता पांुत है यह प्रॉब्लम हो गई है दर्द हो रहा पैर में आपने डॉक्टर को नहीं बताया कि आपने छोटा जूता पहना इसलिए दर्द होना शुरू हुआ पर आप दवाई खा रहे हैं आप डॉक्टर साब के पास गए उनसे दवाई लिए आपने खाई आप ठीक नहीं हो रहे है पिर आप दूबारा गए उस डॉक्टर साब के पास अपने कहा आपने का डॉक्टर साब काम निहाने हुआ तो आप किसी और और यहानि स początku से पास जाते हैं तबतक वह problem solve नहीं होगी दवाई खाके जिस कारण से शुरू ही थी जिस कारण की वजह से दरद हुआ था वह कारण अभी भी बना हुआ है जिसकी वज़े से problem अभी भी बनी वही रहेगी आप चाहए दवाई का यह चाहए जो भी कुछ खाए तो इसकी वज़े से अगर आपकी problem arteries and veins की health है अगर आपकी problem oxidative stress है अगर आपकी problem heart का healthy रहना है अगर आपकी जो main issue है वो blood की quality है तो आप दवाई खाके chemical process से शरीर को लंबे समय तक स्वास्त नहीं रह पाएंगे लंबे समय तक अगर आप BP की medication लेते हैं तो उसके कुछ न कुछ थोड़े किसी को कम या किसी को ज्यादा side effects तो होते ही है इसके लावा blood thinners दिये जाता है ताकि blood की viscosity कम हो ज हम blood का कर रहे हैं तो यहां पर समस्या वही है कि मतलब problem भी वहीं की रह जाएगी और आप इलाज भी करते रह जाएंगे तो आपको कुछ समय के लिए relief मिलेगी लेकिन लंबे समय में नहीं मिलेगी लेकिन हम अगर nutrition के जरीए इस काम को करते हैं तो हम करते हैं यह समझी है प दूसरी ज circumstant glucose को एक जगह से दूसरी जगह पहun । दूसरी जगह पहुचाना डर्ट ब्लट सेल्स को या हैं लग-ag丁क चीजों को एक जगह से दूसरी जगह पहुचाना इसका काम है और आप किस रास्ते से यह हाइवे से जाता है जैसे हमारे देश में कई सारे थाइवे हैं उसी तरह से हमारे शरीर के अंदर भी बहुत सारे घमनिया और सिराओं के नैशनल हाइवे हैं अगर किसी नैशनल हाइवे में बलॉक हो गया तो आपके शैर की तो गलती नहीं है वहाँ हो सकता है कोई ट्राफिक जाम किसी एक्सिदेंट के कारण हो सकता है चेकिंग चल रही हो पुछ भी कारण हो सकता है तो ब्लड की एफिशेंसी यानि कि ब्लड की ऑक्सिजन की करी करने की कैपसिटी या ब्लड की ग्लुकोज करी करने की कैपसिटी अगर बढ़ जाए और ब्लड की जो composition है वो अच्छी हो जाए, ब्लड के अंदर fat material जो है वो कम हो जाए, ब्लड के अंदर जब आप अलग अलगतरा का junk food और fast food खाते हैं, तो आपका शरीर आपके blood बहुत घना हो जाता है, और उसके अंदर fatty deposit भी बहुत जादा जम जाते हैं, जो कि आपके शरीर में एक non-veg milk के बाद 6-7 घंटे तक रहते हैं, कभी-कभी तो उससे भी जादा, तो आपको blood की efficiency बढ़ाने के लिए, आप देखिए कि इम्यूजेंट में जितने भी है, berry fruits हैं, इम्यूजेंट का काम ही है, blood की quality को बहतर करना, इम्यूजेंट का काम ही है, हमारे जितने भी organs है, उसकी servicing को बढ़िया करना, इम्यूजेंट में जो molecular docking है, इम्यूजेंट में जो आपके nano encapsulation है, वो एक molecule को 10,000 गुना पतला कर दे हैं, जिसे की जादा से जादा nutrition, जादा से जादा oxygen, जादा से जादा glucose, अच्छी quality का glucose आपके शरीर के चारो तरह पहुंच सके, और जब अच्छी quality का glucose पहुंच सकता है, अच्छी खुराक मिलेगी तो arteries की health अच्छी रहेगी की नहीं रहेगी, क्योंकि arteries और veins, धमनिया और सिराएं भी हमारे शरीर के अंदर हैं, अगर हम अच्छी खुराक खाते हैं, तो स्वाबाविक सी बात है कि धमनिया और सिराओं को अच्छी खुराक मिलेगी, heart को अच्छी खुराक मिलेगी, cells को अच्छी खुराक मिलेगी, तो ठीक उसी तरह से जब आप अच्छा, जैसे इम्यू जैन्त लेते हैं जब आप जैन्त प्रो लेते हैं तो आपकी धमनियों और सिराओं की जो elasticity है maintained रहती है आपकी धमनियों और सिराओं की और antioxidant effect oxidative stress को रोखता है arteries and veins की servicing होती है आप देखिए कोई भी machine जो चलती है उसकी servicing होती है हम लोग हर अपने festival के समय अपने घर को या अपने equipment को साफ करते हैं तो ठीक उसी तरह से जब आपकी धमनियों और सिराओं की भी servicing हो जाए यादी तो यह supplements पॉसिबल है क्योंकि हम root cause के उपर address करते हैं तो धमनियों और सिराओं की किस चीज से service हो सकती है धमनियों में और सिराओं की सबसे अच्छी servicing इम्यूजन से हो सकती है इसके अलावा प्लाक जो है उसको जमने नहीं देता इंडोथिलियल वाल पर आपने यह यह जो इंडोथीलियल वौल पर प्लाग जमी हुई है इस प्लाक को जमने नहीं देता जमने कब आपको मैं दिखाता हू अब कम आई करिए यह जो चकनाट अगर कम ही नहीं हो सिने तो कि यह प्लाग जमे गाई नहीं अ यह जो पौर्चन है अगर यहां के चिकनाट खतम नहीं होँती तो यह प्लाग जमती नहीं है यह प्लाग यहां जमती नहीं तो इसकी चिकनाहट अगर बरकरार रख दें इसकी चिकनाहट अगर हम maintain कर दें तो हमारी problem तो महीं पर solve हो जाएगी तो यही चीज हमारे के जरीए करना पॉसिबल हो पाता है हम इसको बड़ी आसानी से यह चीज़ कर पाते हैं कि हम आट्री जो इंडोथीलियल वाल है उसके चिकनाहट ऐसी अच्छी बनाएक के रखते हैं इम्यूजयन को बनाने की काबिलियत रखता है इम्यूजयन इंडोथीलियल वाल के उपर जो पतली चिकनाई चिकनी परत है उसको दुबारा मेंटेन कर देता है अगर वह चिकनी परत हटेगी नहीं तो प्लाक वहां चिपके याई नहीं प्रॉब्लम ही सॉल्व हो जाएगी इसके लावा अगर आप अटिख लोश होगा हमारे प्रॉडट केम रंदर मैंगो स्टीन मैंगो स्टीन क्या करता है अग हरसी इसे teasing फैमिली का पौदा है जोकि हमारे शेरील के अंदर bet का बंना कम करता है मतलब जरूरत से जादा नहीं होने देता तो जब ders बंनाऊ जाता है हमारे इस system के अंदर तो fat के कम बनने की वज़े से रक्त के संचार में जो fat आ रहा है वो भी कम हो जाता है जिसकी वज़े से यह problem काफी हद तक जिस कारण से problem शुरू हुई थी उस कारण को भी खतम कर देता है कि इसके लावा सिप्लीमेंट और क्या करते हैं हमारे उक्सिजन की सप्लाइश की सप्लाई ग्लुकोज की सप्लाई वाइटमेंस की मिनेरल्ग की एंथ्रोकीनोंस की प्रोटीन की यह अमाइनोड इसickers की इन सारी चीज़ों की जिसकों की शरीर को जरूरत है शरीर को खुरा की जरूरत है शरीर को आहार की जरूरत है शरीर को पोशन की जरूरत है वो सारी वो सारा पोशन यह एंटी ऑक्सिदेंट्स नोवा के रूप में हमारे शरीर को देते हैं धमनिया और सिराओं की सर्विसि भी नहीं इसके अलावा हमारे शरीर के अंदर जो स्ट्रेस का हॉर्मोन है उसको कम करने में उसको रेगुलेट करने में भी मदद करता है अच्छी नीद आने में मदद करते हैं आप इम्यूजान की बात करिये नौवा की बात करिये यह जान प्रो की बात करिये यह शरीर के न नहीं होने देते इसके लावा और क्या precautions हैं जो कि आपको ध्यान में रखने और क्या ऐसी चीज़ें जो आपको करनी है ताकि आपको प्रेशर की शिकायत ना हो आपको अपना वजन कम करना है क्योंकि आपके शरीर के अंदर फैट जैसे जैसे बढ़ता जाएगा तो शरीर में जरूरत के हिसाब से लेकिन हम लोग हमेशा जरूरत से जाधा खाना कहते हैं जब जरूरत से जाधा खाना कहते हैं तो आपको तरह-तरह की समस्या हो सकती है आपको अगर 100 रुपे की भूक है मतलब 100% भूक है तो आप 80%, 70%, 90% ही खाईए आप एकदम पेंट भरके मत खाईए क्योंकि जब आप जादा खा लेते हैं तो फैट जादा बनता है आपके शरीर के अंदर तो आपको अगर 100 रुपे की भूक है तो आप 70 रुपे खाईए मतलब अगर 100% भूक है तो 70, 60, 80 या 90% खाईए 100% रोमिए तो उनदर गर्मी पैदा होती है श्कॉरिम के अंदर गर्मी पैदा होगी तो प्लाक नहीं हमेगा को रखरेंग गल जायहे और गलकर आपकी शरीव से से ब्रीधिंग एक्सरसाइज जब आप करेंगे बिल्कुल कमर को सीधी करके तो आपके ब्लड जो है ऑक्सिजन का प्रवाब ब्रेन में ज़्यादा होगा और आपका स्ट्रेस अपने आप कम हो जाएगा इसी वज़े से meditation और योगा करते हैं लोग ताकि ब्लड का जो circulation ब्रेन में ज़्यादा अची तरह से हो इसके अलावा अपने खाने में नमक का अश्तमाल कम से कम करें क्योंकि अगर आप नमक खाते हैं तो शेरीर के अंदर water retention होता है और water retention जितना जादा होगा उतना blood pressure आपका बढ़ेगा तो आपको कोशिश यह करनी है अच्छा blood अगर आप नमक जादा से जादा लेंगे तो इससे एक नुकसान ये भी होता है कि आपकी खून का जो गाड़ापन है वो बढ़ जाता है तो आपको नमक जो है कम से कम या मतलब एक पर एक सी जीमित मातरा में ही खाना है इसके अलावाद किसी वी तरह का नशे का सेवन अगर आप कर रहे हैं तो उसको कम कर दीजिए या बंद कर दीजिए तो आपको यह प्रॉब्लम्स काफियत तक सौल्व हो सकती है अल्कोहल टोबको या किसी वी तरह का कोई भी नशा हो सकता है व तो क्या है कि आपके शरीर के अंदर इसको पचाने के लिए जो बैक्टिरिया पैदा होने के जरूरत है वह बहुत ही हेल्थी बैक्टिरिया से वेजिटरियन खाने को पचाया जा सकता है लेकिन जब हम खाते हैं किसी जानवर को या किसी मतलब मचली हो कोई भी मटन हो चिक नुकसान भी पहुचा सकते हैं लंबे समय में तो अगर आपको ब्लड प्रेशर की शिकायत अल्रीडी है तो आप कम से गम कोशिश करिए कि आप वेजिटेरियन मील लीजिए जादा से जादा तो यह प्रिकॉशन्स अगर आप लेंगे तो इससे आपको काफी जादा फाइद है ।